राहुल वैद्य और रूबीना दिलाई घर के अंदर लड़ते तो लगभग रोज हैं लेकिन जब इन दोनों का एक दूसरे के लिए सौफ्ट कॉर्णर दिखाई देता है तो वो बिग बॉस की फांस को बेहत पसंद आता है वेल आने वाले एपिसोड में भी आप लोगों को कुछ ऐसा ही दिखने वाला है जब मुस्कुराते हुए राहुल वैद्य ने मान ले रूबीना दिलाई के आगे हार यह तो आप लोग जानते ही है कि घर के अंदर लाइव एंटेटेन्मेंट टास्क होने वाला है जिसमें राहुल और रूबीना दोनों में से जो पहले बजर दबाएगा उसे एंटेटेन्मेंट का मौका मिलेगा और रूबीना दिलाईक ने पहले बजर दबाया लेहाजा रूबीना ने राहूल से बाजी मार ली, मगर इस बीच सबसे क्यूटी ये था कि राहूल ये मुस्कुराते हुए वहां से जा रहे थे। राहुल की मुस्कुराहट ने वाकई दिल जीत लिया ऐसे लग रहा था कि जैसे कोई अपना किसी अपने की जीत पर खुश हो रहा हो उसे अपनी हार से ज्यादा सामने वाले की जीत जरूरी हो हैश्टाग नो मोर नेगेटिविटी पाइनल काट एंटेंवन दिस्क